किसान भाईयों आज बात करेंगे भारत की सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली गन्ना किस्म की इस बार इस गन्ना किस्म ने जो है बहुत ज़्यादा उत्पादन दिया है जितने भी किसानों ने या गन्ना किस्म लगाई थी उनका उत्पादन आप सुनके चौक जाएंगे क्योंकि ये गन्ना किस्म ही ऐसी है जिसने भी लगाया वो फिर दुवारा लगाना इस किस्म को चाह रहा है चाहें पौधा गन्ना हो या पेड़ी गन्ना हो उत्पादन दोनों में अच्छा निकलता है इस गन्ना किस्म का जो उत्पादन है सबसे ज़्यादा है भारत में अगर बात की जाए जितनी भी गन्ना किस्मे है सबसे ज़्यादा उत्पादन जो ये किस्म आप पीछे देख रहे हो इस किस्म का जो है गन्ना उत्पादन सबसे ज़्यादा है 2024-2025 में अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा यही किस्म बवाई की जा रही है लेकिन ये गन्ना किस्म कहाँ पर ज़्यादा तर मिल सकती है कहाँ के किसान इसको ज़्यादा लाइक कर रहे है अभी ये गन्ना किस्म अगर देखा जाए तो ना तो पूरे उत्तर प्रदेश में फैली हुई है अभी ये कहीं कहीं पे इस गन्ना किस्म को किसानों ने लगाया है और जो रिजल्ट आया है वो चोकाने वाला है इतना उत्पाधन जादा दिया है तो ये कौन सी है गन्ना किस्म आज इसकी पूरी जानकारी देने वाले हैं कितना प्रतेकर निकल लहा है और ये गन्ना किस्म आपको बुवाई करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए तो आज ये पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है तो किसान भाईओं आप देख रहे हो मारा YouTube चैनल Agriculture Research Center वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल पे नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लेना क्योंकि मैं ऐसे ही खेती से लेटिब वीडियो लाता रहता हूं जो या किस्म है या एक अरली किस्म है और अगर बात करें तो किसान की कुल लागत को ये कम करती है इसमें लागत भी कम लगती है इस गन्ना किस्म में और इसमें रोग और बीमारियां लगने की जो है बहुत कम संभावना रहती है देमान के चलिए सव में 95% रोग और कीट लगने की भी संबहमना कम रहती है इसलिए किसान इसको ज़्यादा पकड़ रहे हैं अगर इसके उत्पादन की बात करें ये प्रतियकड कितना उत्पादन देती है अगर बात करें प्रतियकड इसके उत्पादन की तो 400 से 420 कुंटल तक प्रतियकड जो है ये उत्पादन यह किस्म दे रही है और इसकी लंबाई भी बहुत ज़्यादा है अगर गन्ये की बात करें अगर कम से कम लंबाई होगी तो 12 फुट से कम किसी गन्ये की आपको लंबाई नहीं मिलने वाली है ज़्यादा ही जाएगी किसान भायों इसका जो भी गन्या होगा मोटा गन्या इसमें होता है किसान भायों अगर बात करें तो एक गन्ये का बजन लगभग जो है 4 किलो तक निकला है जब किसानों ने इसका बजन किया तो उसमें 4 किलो एक गन्ये का बजन निकला है तो किसान भायों ये गन्या किस् जो किसानों को बहुत जादा प्रसंद आ रही है और किसान इसी गन्ना किस्म को लगाना चाहर है तो किसान भाईयों ये जो गन्ना किस्म है ये PB95 पीवी 95 किसान भाईयों ये गन्ना किस्म है आप पीछे हमारे देख सकते हो इसकी हाइट आप देख सकते हो और इसका बजन भी एक गन्ने का चार किलो मैक्सिमम होता है अब आप सोच सकते हो 400 से साड़े 400 कुंटल प्रतियकड से जादा भी ये गन्ना निकल सकता है तो किसान भाईयों अगर इस वार आप गन्ने की बवाई करने जा रहें तो अगर PV 95 आपको बीज कहीं पर मिलता है तो आप PV 95 गन्ने की बवाई करें इसमें ज्यादा उत्पादन होता है और रिकबरी भी मिल को ज्यादा आती है तो किसान भाईयों या गन्ना किस्म बहुत ही अच्छी है और ये गन्ना किस्म काफी ज्यादा इस वार बवाई की जा रही है जिन किसानों ने इस साल बोया था उनका जो है 400 प्लस प्रतियकड़ जो है उत्पादन निकला है तो किसान भाईयों इस बार आप PV 95 गन्ने की बवाई करें अगर आपको ज्यादा उत्पादन लेना है अगर आपके खेत में ज़्यादा रोग ज़्यादा कीट लगते हैं तब भी ये PV 95 आप गन्ने की बवाई कर सकते हो इसमें ज़्यादा रोग और ज़्यादा कीट लगने की संभावना कम रहती है 95 पर सरतो कीट रोग इसमें लगेंगे ही नहीं और उत्पादन की दरश्ट से भी इसमें ज़्यादा उत्पादन किसान भाईओं आपको मिलने वाला है और बात करें इसके हाइट की तो आप पीछे हमारे देख सकते हो आपको बताने की जरूरा नहीं है कितनी गन्ने की हाइट है तो किसान भाईओं इस बार अगर गन्ने की बवाई आपको करनी है तो पीवी 95 आप बवाई करिए अपने जिस भी एरिया में आप रहते हो चाहें उत्तर प्रदेश में रहते हो पंजाब में रहते हो MP में रहते हो, किसी भी प्रदेश में आप रहते हो, वहाँ पर आप सर्च कीजिए, कहाँ पर PV 95 जो है गन्ना ब्रैटी हमको मिल रही है, वहाँ से लाकर के आप PV 95 गन्ना की बवाई करिए, ये गन्ना किस्म सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली है, तो किसान भाईों, 2024 2024 पचीस में ये गन्ना किस्म च्छाई हुई है, किसान ज्यादा से ज्यादा इस साल इसकी जो है बवाई कर रहे हैं, इस बार जो है PV 95 गन्ने की बवाई कर सकते हैं, किसान भाईों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो, त सही वीडियो लाता रहता हूँ, मिलूँगा किसान भाईों, एक नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए, जै जवान, जै किसान